पंद्रा जून दो पहर दो बजे गलवान घाटे हिमालाई की उचाईयों पर भारतिय सीमा का एक सुधूर वीरान इलाका कॉर्पल एहमद बेस को खबर देते हैं कि फॉवर्ट पोस्ट से जंडा नदारत है सर देखे वहाँ और भी है परवतों पर उस दिन फॉजी कमांडो अकेले में थे दुश्मन जैनिकों ने गिर्पे पत्थरों की आज लेकर वाजी यूनिट पर धवा बोल दिया कबिर बेस कार्ब स्कॉर्ट थ्री का भारतिये शेहत्र में घुसपाटियों से सामना हुआ रिपेट स्कॉर्ट थ्री का दुश्मनों से सामना हुआ लेटनेंट सिंग की पिट्रूल थ्री टीम को जिस आखरी विरोधी का सामना करना पड़ा वो थे भूस खलन से गिरे पत्थर और चट्टा और थे अंधेरा चा गया छे गंटे बाद जब लेटनेंट सिंग की आख खुली तो उनका सर चक्रा रहा था पहाड से हुई पत्थरों की उस बोचार से खरोचों और घावों के साथ उनके सर पर भी चोटाई थी एहमद, धिलो, रवी फिर भी उनकी हालत उन दोनों फौजी भाईयों से बैतर थी जो उनके पास बर्फ में शहीर हो चुके थे कम से कम वो जिन्दा तो थे भारतिय सेना बिना लड़े कभी हार नहीं मानती और फौजी कभी पीछे नहीं हटता ये लड़ाई ऐसे खत नहीं होगी मैं ऐसा होने ही नहीं दूँगा बहादुरी, भाईचारे और भारत के लिए फौजी जहां एक घुस पैठिया होता है, वहां और भी होते हैं फाद कॉर्परल, तुम कहा हो मैं अपनी टीम को ढूल लूगा और फिर हम इन बिहुदा लोगों को वापस घर भेज़ देंगे अब और घुस पैठिये ये यहां क्या कर रहे इन बिह ये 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 समय को वाव इन लुबिवे कि लुबिए कि मैंने जितना सोचा था हालात उससे कहीं ज्यादा बुरे हैं यह कोई आम बॉर्डर पे ठोल तो नहीं है को कि मैं यहीं है तुम काईरो ने मेरे आदमियों को कहां छिपा रखा है काईरो मेरे तुम हमेशा तो नहीं भाग सकते हैं अधा वा मैं जाओ को तुम हमेशा तो नहीं भाग सकते हैं शायद इनके ओफिसेस के पास कोई जवाब होगा नो मो प्लेंग शोल जाए तो में से बाए झाल कोई अे बाए गाए जयन कोईद टे प्लाए प्लाए यह बाए कि आप सब्सक्राइब कि रख जाए अप कि अभाइब कि मुझे ये कुछ ठीक नहीं लग रहा हुआ था वाजी कभी अपना मिशन अधूरा नहीं छोड़ता बॉर्डर अब नस्दीक ही है मेरे साथी ज्यादा दूर नहीं होंगे मेरे भाइटा नीराश नहीं कर सकता नहीं डोन्ड़ के अदे कमांढे आ धर, मैं तुल स्दीक ही घुटूनी यहें यविँ आлоस्तिक दूरल स्दीक है हुआ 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 है हुआ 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 है लेकिन हो सकता है कि लेटनेंट सिंग का स्कौर्ड महां कैद हो एक टेंट लाल टेन की रोशनी में चमक रहा है ये तलाश शुरू करने के लिए एक अच्छी जगा हो सकती है उस छोटे से टेंट की तंग जगया में एक साइट टेबल, एश्ट्वे, एक जलती हुई सिगरेट और कुछ बकसों के ऊपर गैस वाली लाल टेन रखी थी पर सबसे ज़रूरी था एक कैदी जो रसियों से बंधा हुआ था रवी लेटनेंट सिंग की टुकडी का सबसे कम उम्र का जवान, जिसे इतनी बुरी तरह पीटा गया के उसका चेहरा काला और नीला पड़ गया उसमें शायद थोड़ा होश बाकी था सर, उन्होंने दुसरों को बंदी बना दिया रवी ने कहा रिपोर्ट बाद में फॉजी, पहले तुम्हें छुडाना होगा नहीं सर, दुसरों को आपकी मुझ से ज़्यादा जरूत है मैं किसी को पीछे नहीं छोड़ता फॉजी लिफटनेंट सिंग, रवी के पैरों से रसी खोलने लगते है देर हो गई सर, पीछे देखिए एक दुश्मन सिपाही टेंट में आता है और लिफटनेंट सिंग को पीछे से पकड़ लेता है टेंट में उनके बीच संघर्ष होता है और बगसे गिर जाते है बगसो पर रखी लाल टेंड गिर कर टूट जाती है और उससे गैस निकलने की आवाज के साथ हवा में बद्बू फैल जाती है रवी निकलो यहां से लिफटनेंट सिंग रवी को खोलना चाहते हैं पर देखते हैं कि वो बेहोश है रवी कोई प्रतिक्रिया रही लिफटनेंट सिंग लड़ रहे थे पर जवान तब तक बुरी तरह बेहोश हो गया था लिफटनेंट सिंग उस जलते टेंड से बच निकले नहीं से दूशों को आपकी मुझ से ज़ादा ज़रूत है रवी की ये शब्द लिफटनेंट सिंग के कानों ने गूंज रहे थे लगता है आज मुझे लेसी पर उस पार जाना होगा अँ माब लेसा बोल्दा बादा के की ये लिफटने वुिव ये ना जबादा एक यू अधरी कोशिश है और फिर हम सब आजा सकते हैं वो हमेशा तो उन बॉर्डर्स के पीछे चिपकर नहीं रह सकते हैं 2020 check already उआ matière produk विजए एक जु आए और वेंगआ करने मिचा Tetra पिंगिए और बेंबडे को चिपकर नहीं को प्र engag़ा उन्टर्सी वर्डर्स के पीज़ार्स के साथ्डर्स्त sounds और Michael हुआ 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 है अग Сп 66okay कम भीक विर के अलिप्मादर है बबदिसन… अग हुआ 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 अग हुआ! गुँ ये ख खंश आए फुट अँग अँग कि अपने भाईयों को बचाना मेरा फर्ज है और उन्हें पकड़ने वालों को मारना मज़ा उन्होंने मेरे आद्मों को जहां भी कैल करके रखा है मैं पता लगा लोंगा कि अपने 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 दो है पुड़ा ने कि अपने रखा है कि अामे कझारी है कि अपने मेरे इन्हें स्टाइ़ वालों कि अपने स्टाइब एव्शी अपने दिए कि अभ हूँ अभ अभ बयुजब लड़े लड़ेंगे और हमें साथ मरने का भी कोई डर नहीं है अगर मैं मरा तो मैं याद रखने के लिए कुछ नपच देखर वरोंगा लड़ेंगा कल देखर नहीं है कर दोते दो लाग कर दो दोते हैं मैं अपने आदमियों को ढूंट कर ही दमलूंगा चाहे कैम्प में उनकी पूरी आमी ही क्यों न हो मैं गरीब पहुंच रहा हूँ उडर कर भाग रहे हैं अब। इन एंपे बागी आपने इंकर अढ इंपने ही वे उनकी ऊपने पहरी नहां हूँ झाल! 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 झाल झाल एक वर खाए hitting खफ भाए झाल खर्ट ऱुबन अब बस यही अंध है अब अब रख अब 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 बस यह है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है मेरे देश और भाईयों के लिए मैं जान की बाजी लगा सकता हूँ हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 हु कि अचिए लग जसे प्रेजने की आए लगारिय और लेगारा भीजार आए लेगार वेपार आए लेगार आए लेगार आए सर मुझे तो लगा कोई नहीं आएगा निडर और एक जुट भूलना मत अहमद बस एक काम करना बागी है इसे इसकी सही जगें पहुचाना है रवी करन सुनील और जावेद के लिए वो इसे घर वापस पहुचाने के लिए शहीद हुए सर आज आप में मेरी जान बचाई है समझ नहीं आता मैं आपका शुक्रिया कैसे अदा करूँ मुझे शुक्रिया मत को हैं मत फौजी यही तो करते हैं जहां भी भारतिय धोज लहराता है वहां हम अपनों की हिफाज़त करते हैं मुझे गर्व है मैंने आपके साथ इस देश की सीवा की है सर अभी काम खत नहीं हुआ है अभी तो बहुत कुछ करना बाकी है मुझे अभी करना बाकी है